हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने study channel study with at the rate P में, study with at the rate P में। तो आज हम बात करते हैं हम कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तनों के बारे में। क्या बात करते हैं? कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तनों के बारे में। महत्वपूर्ण परिवर्तन कौन कौन से? सबसे पहले देखकर दे रखा है किलोवाट घंटा को यदि हमें मीटर पर सेकंड में चेंज करना हो, किलोवाट घंटा को हमें मीटर पर सेकंड में चेंज करना हो तो क्या करेंगे? पाँच बटे अठारह से हम गुणा कर देंगे। और यदि हमें मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में चेंज करना हो तो क्या करेंगे? अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर देंगे। किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटे अठारह से गुणा करेंगे और मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए हम अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करेंगे। यदि हमें केल्विन को डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना है तो दो सौ तिहत्तर घटा देंगे और ये डिग्री सेल्सियस को हमें केल्विन में कन्वर्ट करना है तो दो सौ तिहत्तर हम जोड़ देंगे। यदि अश्व शक्ति को वाट में परिवर्तित करना है तो सात सौ छियालीस से हम गुणा करेंगे। और ये देखना अश्व शक्ति और ये अश्व शक्ति जिसको हम हॉर्स पावर, जल्दी जल्दी में से हम हॉर्स पावर बोल देते हैं, इससे इंजन की दक्षता क्षमता नापी जाती है। वाट क्या है? शक्ति। यदि हम अश्व शक्ति को वाट में परिवर्तित करना है तो सात सौ छियालीस से गुणा करेंगे और यदि वाट को अश्व शक्ति में परिवर्तित करना है तो सात सौ छियालीस से हम भाग। और यदि हम किलोवाट घंटा को, जिसे हम किलोवाट घंटा को ध्यान रखना, इसे एक यूनिट भी कहते हैं। किलोवाट घंटा को हम क्या कहते हैं? एक यूनिट। और यूनिटों की संख्या निकालना हो तो हम वाट गुणे घंटा गुणे दिन बटे क्या करते हैं? सौ से भाग कर देते हैं। वाट गुणे घंटा गुणे दिन बटे सौ से हम भाग कर देंगे, यूनिटों की संख्या निकल के आ जाएगी। किलोवाट घंटा को यदि हमें जूल में बदलना हो तो तीन दशमलव छः गुणे दस की पावर छः से गुणा कर देंगे। और यदि जूल को हमें किलोवाट घंटा में बदलना हो तो हम क्या करेंगे? तीन दशमलव छः गुणे दस की पावर छः से गुणा करेंगे। और यदि हमें एटीएम भाग करेंगे, हाँ भाग करेंगे, तीन दशमलव छः गुणे दस की पावर छः से हम क्या कर देंगे? भाग करेंगे। यदि हमें एटीएम को पास्कल में कन्वर्ट करना हो तो क्या करेंगे? एक दशमलव जीरो एक तीन गुणे दस की पावर पाँच से हम गुणा करेंगे। और यदि हम पास्कल को हमें एटीएम में, वायुमंडल में, एटीएम का मतलब वायुमंडलीय दाब, दाब का मात्रक है, ये पास्कल, ये सब दाब के मात्रक है, में परिवर्तित करना हो तो एक दशमलव जीरो एक तीन गुणे दस की पावर पाँच से हम भाग करेंगे। यदि माइक्रोन को माइक्रोमीटर को, जैसे माइक्रोन लिखा है, माइक्रोन का मतलब माइक्रोमीटर, ये मीटर लिखा हुआ है, माइक्रोन मीटर को यदि हमें मीटर में कन्वर्ट करना हो तो दस की पावर माइनस छः से गुणा करेंगे। और यदि मीटर को हमें माइक्रोन में परिवर्तित करना हो तो हम गुणे दस की पावर प्लस छः से गुणा करेंगे। किससे गुणा करेंगे? प्लस दस की पावर प्लस छः से गुणा करेंगे। और यदि एंगस्ट्राम को हमें मीटर में परिवर्तित करना है तो दस की पावर माइनस दस से गुणा करेंगे। और मीटर को एंगस्ट्राम में यदि परिवर्तित करना है तो दस की पावर प्लस दस से गुणा करेंगे। एंगस्ट्राम को हमें यदि मीटर में कन्वर्ट करना हो तो दस की पावर माइनस दस से गुणा करेंगे। यदि मीटर को एंगस्ट्राम में परिवर्तित करना है तो दस की पावर प्लस दस से गुणा करेंगे। ध्यान रखना, एंगस्ट्राम को एक के ऊपर जीरो ऐसे पॉइंट रख देते ये एंगस्ट्राम का निरूपण है। यदि हमें बार को, बार भी दाब का मात्रक है, बार को हमें पास्कल में परिवर्तित करना है तो दस की पावर पाँच से गुणा करेंगे। पास्कल को दस, पास्कल को यदि हमें बार में परिवर्तित करना है तो दस की पावर पाँच से हम भाग कर देंगे। क्या करेंगे? दस पास्कल को हमें बार में परिवर्तित करना है तो दस की पावर पाँच से हम भाग करेंगे। और यदि हमें न्यूटन को डाइन में परिवर्तित करना है तो दस की पावर पाँच से गुणा कर देंगे और डाइन को यदि न्यूटन में परिवर्तित करना है दस की पावर पाँच से भाग कर देंगे। यदि हमें डाइन को न्यूटन में परिवर्तित करना है तो दस की पावर पाँच से हम भाग करेंगे और यदि न्यूटन को डाइन में परिवर्तित करना तो दस की पावर पाँच से हम गुणा करेंगे। जूल को अर्ग में बदलना है तो क्या करेंगे? दस की पावर सात से गुणा करेंगे और अर्ग को जूल में परिवर्तित करना है तो हम क्या करेंगे? दस की पावर सात से हम भाग कर देंगे। फिर से बताएँ, जूल को अर्ग में दस की पावर सात से गुणा, अर्ग को जूल में दस की पावर सात से भाग करेंगे, ध्यान रखना। और यदि हमें कैलोरी को कैलोरी को क्या करना है, कैलोरी को यदि हमें जूल में कन्वर्ट करना है तो कैलोरी को यदि हमें जूल में परिवर्तित करना है तो चार दशमलव दो से हम गुणा करेंगे और जूल को कैलोरी में बदलना है तो चार दशमलव दो से भाग करेंगे। कैलोरी को जूल में चार दशमलव दो से गुणा और जूल को यदि हमें कैलोरी में ले जाना है तो चार दशमलव दो से हम भाग करेंगे। और यदि लीटर को, लीटर ध्यान रखना आयतन के लिए है, यदि हमें आयतन लीटर में दे रखा और हमें मीटर क्यूब में परिवर्तित करना हो तो ध्यान रखना लीटर को यदि हमें दस लीटर को हमें मीटर क्यूब में परिवर्तित करना है, लीटर को हमें मीटर क्यूब में परिवर्तित करना है तो दस की पावर तीन से हम क्या करेंगे, गुणा करेंगे, दस की पावर माइनस तीन से गुणा करेंगे। और मीटर क्यूब को लीटर में परिवर्तित करना तो दस की पावर तीन से हम गुणा करेंगे। यदि इलेक्ट्रॉन वोल्ट को और यदि लीटर को हमें मीटर क्यूब में परिवर्तित करना है तो क्या करेंगे, दस की पावर माइनस तीन से गुणा और मीटर क्यूब को लीटर में परिवर्तित करना दस की पावर तीन से गुणा। ये जान चुके थे, हमने बता दिया था। हम अब यदि इलेक्ट्रॉन वोल्ट को ऊर्जा का मात्रक है, ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को यदि हमें जूल में परिवर्तित करना है तो एक दशमलव छः गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस से गुणा करेंगे। और यदि हमें जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में परिवर्तित करना है तो एक दशमलव छः गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस से हम क्या कर देंगे, भाग कर देंगे। इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में परिवर्तित करना है तो एक दशमलव छः गुणे दस की पावर उन्नीस से हम गुणा करेंगे और जूल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में परिवर्तित करना है तो एक दशमलव छः गुणे दस की पावर उन्नीस से हम क्या कर देंगे, भाग कर देंगे। ध्यान रखना कुछ विशेष जानकारी यहाँ पर। यदि मिली है क्या, milli micro nano pico, milli micro nano pico, यदि मिली यहाँ पर ध्यान रखना दोनों से, मिली लीटर को लीटर में, मिली मिली मीटर को मीटर में, यदि मिली यहाँ पर कोई भी मात्रा को वही इसको उसी मात्रा में चेंज करना है। यहाँ पर मिली मिलीमीटर से मिली मिलीमीटर से मीटर में, मिली मतलब जो मिलीग्राम से ग्राम में, जो यहाँ पर मात्रा को वही यहाँ पर परिवर्तित करना हो, जो यहाँ पर वही इसी में परिवर्तित करना हो, तो हम क्या कर क्रम से लिखा है दस की पावर माइनस तीन से गुणा करेंगे, दस की पावर माइनस छः से गुणा करेंगे, दस की पावर माइनस नौ से गुणा करेंगे और दस की पावर माइनस बारह से गुणा करेंगे।
यदि एक मिलीमीटर को हमें मीटर में कन्वर्ट करना हो तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर गुणा लगाएंगे। ध्यान रखना, इधर कन्वर्ट करने के लिए इधर से इधर को हमें जाना है तो गुणा करने, और यदि इधर से इधर को इसमें भी गुणा ही करेंगे, ध्यान रखना। और इधर इधर से इधर जाना हो तो ये पावर चेंज कर लेना, माइनस की प्लस से गुणा कर लेना। यदि हमें मीटर से पिकोमीटर में परिवर्तित करना है तो क्या करेंगे, गुणे दस की पावर प्लस बारह से हम गुणा कर देंगे, ध्यान रखना। कुछ और भी मात्रक होते हैं, जैसे कुछ अन्य भी मात्रक होते हैं, और तो हम उन मात्रकों को हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तो फिर हमने ये मात्रक बताएं और हमने ये भी मात्रक बताए हैं, ध्यान रखना। और बाकी इस जानकारी के बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। चैनल का नाम है study with at the rate P. और भी वीडियो देखना, बाकी परिवर्तन हम अगले वीडियो में सीखेंगे। धन्यवाद।